ओके, तो आज का आपका लेक्चर है lecture number two unit five factor affecting pharmaceutical product. हमारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को कौन कौन से फैक्टर जो है अफेक्ट करते हैं वो हम देखने वाले हैं। अगर आपको पुराने लेक्चर देखने हैं तो मैंने PLAYLIST की लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है, नोट्स डाउनलोड करने हैं, पीडीएफ वगैरह की जरूरत है, तो मैंने टेलीग्राम चैनल की जो है लिंक दे रखी है, आप ज्वाइन हो सकते हो, वहां से डाउनलोड कर सकते हो या फिर मेरे को मैसेज कर सकते हो। ठीक है, तो चलो शुरू करते हैं आज का टॉपिक।
तो आज का लेक्चर ध्यान से सुनना, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव लेक्चर है। ठीक है, आप अपनी डेली लाइफ से काफ़ी ज़्यादा रिलेट कर सकते हो आज का लेक्चर, क्योंकि जो अपन टैबलेट सिरप यूज़ करते हैं वो किस तरह से ख़राब हो रहे हैं वो अपन को देखना है। ठीक है, टॉपिक का नाम क्या है अपना, factor affecting the microbial spoilage of pharmaceutical product. हमारे फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को कौन-कौन से फैक्टर जो है अफेक्ट करते हैं, ख़राब करते हैं। ठीक है, तो देखो सबसे पहला दे रखा है यहाँ पे न्यूट्रिशनल फैक्टर। न्यूट्रिशनल फैक्टर किस तरह से करते हैं ध्यान से सुनना। जैसे मान लो ये कोई भी लिक्विड प्रिपरेशन है, जैसे मान लो ये सिरप है। ठीक है, अब इस सिरप को हम बनाते टाइम इसमें ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट भी डालेंगे, इनऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट भी डालेंगे, जैसे कार्बन, नाइट्रोजन वगैरह सब डालेंगे हम। ठीक है, बहुत सारे न्यूट्रिशनल फैक्टर डालेंगे, ग्लूकोज डालेंगे, वाटर डालेंगे, ताकि हमारी सिरप अच्छी बने। पर ये सबको यूज़ करके माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है अपनी ग्रोथ कर लेते हैं इसके अंदर। ठीक है, हम हमारे लिए डाल रहे हैं ताकि ये अच्छी बने, पर इनको यूज़ करके माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो है अपनी ग्रोथ कर लेते हैं। और ध्यान रखना, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ग्रोथ करने के लिए सबसे फेवरेबल होता है वाटर। ठीक है, जो कि हर जगह इजीली अवेलेबल, अवेलेबल है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, जैसा कि मैंने आपको बताया है, यहाँ पे लिखा हुआ है this factor also provide better environment for growth of bacteria या ग्रोथ ऑफ माइक्रो ऑर्गेनिज्म। ठीक है, और देखो यहाँ पे इसलिए लिखा हुआ है कि liquid product has more chances of microbial spoilage, क्योंकि लिक्विड प्रोडक्ट में क्या है, वाटर, और वाटर जो है अवेलेबल है। ठीक है, इस बार सही से बोलूँगा, स्लिप ऑफ टंग हो जाती है कभी कभी। नाउ नेक्स्ट वाटर, वही बात आ गई वापस। ठीक है, मॉइस्चर कंटेंट, जैसे मान लो आपने कोई टैबलेट वगैरह निकाल के रख दी बाहर, अब धीरे धीरे क्या होगा, उसमें मॉइस्चर आ जाएगा एयर की प्रेजेंस में। ठीक है, अगर आपने रख दी खुली तो मॉइस्चर आ जाता है, ठीक, तो ख़राब हो जाती है हमारी tablet. Micro organism readily need water और मॉइस्चर टू ग्रो, मैंने ऊपर भी बोला आपको। ठीक है, the presence of uncomplexed water in any formulation support the microbial growth. ठीक है, जैसे मॉइस्चर, अनकॉम्प्लेक्स वाटर जैसे मॉइस्चर सपोर्ट करता है माइक्रोबियल ग्रोथ को। ठीक, इसलिए हम बोलते हैं कि कोई भी सिरप अगर हमने खोली है तो उसको एक डेढ़ महीने में हमें ख़त्म कर देनी चाहिए, क्योंकि एक बार उसको खोल दिया तो एयर की प्रेजेंस में आ गई, एक बार आपने कैप हटा दिया, ढक्कन हटा दिया, तो वो जो है एयर की कॉन्टेक्ट में आ गई, अब उसमें बैक्टीरिया आ गए, आप उसको रोज़ खोलोगे, रोज़ लगाओगे तो उसमें बैक्टीरिया आते जाएंगे। ठीक है, आते जाएंगे, ग्रो करते जाएंगे। ठीक, तो हमें जो है एक डेढ़ महीने के अंदर उसको यूज़ कर लेना चाहिए पूरी तरीके से। अब देखो टेम्परेचर भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, किस तरह से करता है ध्यान से सुनना।
तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है कि अगर टेम्परेचर 10 डिग्री से 60 डिग्री सेल्सियस हो, ठीक है, तो बैक्टीरिया जो है बहुत ज़्यादा ग्रो करते हैं उस टेम्परेचर के बीच में। 10 डिग्री से 60 डिग्री सेल्सियस के बीच में जो बैक्टीरिया है हमारे वो बहुत ज़्यादा ग्रो करते हैं, मोस्टली ग्रो करते हैं, ठीक है। इसलिए आपने देखा होगा कि आई ड्रॉप की प्रिपरेशन पे जब अपन आई ड्रॉप लेके आते हैं तो वहाँ पे बाहर लिखा होता है कि इसको जो है आपको कूल इन्वायरमेंट में रखना है, ठीक है, स्टोर एट कूल प्लेस। क्यों? क्योंकि 10 से 60 डिग्री में तो जो है बैक्टीरिया की अटैक बहुत जल्दी हो जाएगी। अब आप उसको डायरेक्ट आई में डालते हो, ठीक है, तो आई इन्फेक्शन हो जाएगा अगर आपने इस टेम्परेचर पर रख दिया, तो आपको उसको कूल प्लेस पे रखना चाहिए। इसलिए आपने मेडिकल में देखा होगा कि फ्रीज वगैरह लगे रहते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पे जो है कूल प्लेस में रखते हैं, 10 डिग्री से कम टेम्परेचर देते हैं, 5-4 डिग्री देते हैं, तब जाके जो है वो स्टोर अच्छे से रह पाता है हमारा जो आई ड्रॉप वगैरह है, ठीक है। तो ध्यान रखना टेम्परेचर भी जो है बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है, जैसे सिरप हो गया, मल्टीडोज, आई ड्रॉप्स हो गई, आई ड्रॉप्स की जो प्रिपरेशन है, ठीक है, उसको हम स्टोर करते हैं कूल प्लेस में। मैंने अलग से रेड पेन से लिख दिया। क्यों करते हैं? To reduce the risk of contamination, ठीक है। अब देखो पीएच की बात करें कि पीएच किस तरह से जो है रोल प्ले करता है, ध्यान से सुनना। तो देखो यहाँ पे एक बात लिखी हुई है कि जो बैक्टीरिया होते हैं वो बहुत ज़्यादा ग्रो करते हैं इस पीएच के रेंज में, 2.5 से लेके 7.5 तक अगर अपनी कोई भी सिरप का पीएच है तो उस पीएच में बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा ग्रो करते हैं। तो आप बोलोगे सर सिंपल सी बात है, 2.5 में ग्रो करते हैं, 7.5 तक ग्रो करते हैं, तो 2.5 से कम पीएच रख दो तो ग्रो ही नहीं करेंगे। अरे भाई फिर आप पियोगे उस सिरप को तो टेस्ट कैसा आएगा? बिल्कुल घटिया, ठीक है, एसिडिक, ज़ुबान जलानी है क्या? या फिर 7.5 से ज़्यादा रख देंगे तो फिर मतलब इतना कड़वा कि छोड़ो खैर, ठीक है। तो इसलिए हमको बीच में रखना पड़ता है। 5.5 रहती है वैसे सिरप की, सॉरी हाँ सिरप की जो पीएच है बिल्कुल, तो वो 5.5 रहती है, इसलिए रहती है क्योंकि फिर टेस्ट में यार, ठीक है, तो इसलिए हमें रखना पड़ता है। पर यहाँ पे क्या होता है, इसकी वजह से बैक्टीरिया की ग्रोथ जो है हो जाती है, ठीक है। तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि एसिडिक कंडीशन जो है फेवर करती है फंगस एंड ईस्ट के प्रोलिफरेशन को, फैलाव को, ठीक है। अब पीएच ज़्यादा नहीं रख सकते, देखो यहाँ पे मैंने लिखा है कि पीएच ज़्यादा नहीं रख सकते क्योंकि कड़वा लगेगा, और कम भी नहीं रख सकते क्योंकि जलेगी फिर हमारी ज़ुबान, जलानी है क्या, मजबूरी है हमारी कि हम सिरप की पीएच जो है 5.5 रखेंगे, ठीक है। That's why we place expiry date, और इसलिए हम एक्सपायरी डेट वगैरह लिख देते हैं कि भाई आप यूज़ कर लेना इस टाइम तक, नहीं तो ख़राब हो जाता है। अब देखो रेडॉक्स पोटेंशियल किस तरह से रोल प्ले करता है, ध्यान से सुनना। तो चलो इसको एक एग्जांपल से समझते हैं। जैसे मान लो आपका कोई फेवरेट चिप्स ले लो, कुछ भी ले लो यार, चिप्स कुरकुरे, चलो लेज़ ले लेता हूँ, तुम नहीं बोल रहे तो मैं ही बोल देता हूँ, लेज़ ले लिया, ठीक है। अब लेज़ में आप जानते हो 4-5 तो चिप्स निकलते हैं और हवा ही हवा। तो एक्चुअली में हवा क्या है, वो वहाँ पे रहती है सी ओ टू, ठीक है, और साथ में नाइट्रोजन। क्यों सर ये नाइट्रोजन सी ओ टू क्यों रहती है, ऑक्सीजन क्यों नहीं भर सकते हम उसमें? तो ध्यान से सुनना, उसके अंदर जो चिप्स है वो ख़राब हो जाते हैं अगर हम भर देंगे ऑक्सीजन, क्योंकि ऑक्सीजन जो है मेजर सोर्स है बैक्टीरिया की ग्रोथ का, ठीक है। और अगर हम सी ओ टू नाइट्रोजन अगर फिल करते हैं उसके अंदर भर देते हैं तो उससे क्या होता है कि बैक्टीरिया ग्रो नहीं कर पाता काफ़ी लंबे टाइम तक, या बैक्टीरिया ग्रो बहुत कम कर पाते हैं, ठीक है। तो इसलिए हम ऑक्सीजन नहीं भरते, क्योंकि ऑक्सीजन की प्रेजेंस में जो है ईजिली बैक्टीरिया ग्रो कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे रेडॉक्स पोटेंशियल का मतलब क्या है, ऑक्सीडेशन हो जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखना, यहाँ पे लिखा हुआ भी है, the ability of microbe to grow in environment is influenced by its oxidation reduction balance, ठीक है। अब इसीलिए हम जो है सी ओ टू और नाइट्रोजन का यूज़ करते हैं फॉर्मुलेशन में, चिप्स वगैरह के पैकेजिंग वगैरह में। वैक्यूम पैकेजिंग ऑफ फूड, ठीक है, मैंने बोला आपको। Inclusion of oxygen absorber in the package are to minimize oxygen level and reduce microbial spoilage. सीधी सी बात है कि ऑक्सीजन का लेवल जो है रिड्यूस कर दो, माइक्रोबियल स्पॉइलेज उतना ही कम। तो ये था आज का आपका लेक्चर। आई होप आपको काफ़ी ज़्यादा सीखने को मिला होगा कुछ इसमें। Thank you so much, thanks for watching, keep support, thank you. अगर आपको और कोई लेक्चर देखने हैं तो आपको मैंने डिस्क्रिप्शन में जो है PLAYLIST की लिंक दे रखी है, सारी यूनिट कंप्लीट है, जाओ जाके देखो यार, अच्छे से अपने टॉपिक कंप्लीट कर लो। और अगर आपको नोट्स की रिक्वायरमेंट है तो टेलीग्राम की लिंक मैंने दे रखी है, मेरे को मैसेज करो, बिल्कुल नोट्स मिलेंगे आपको, सारी पीडीएफ मैं वही सेंड कर दूंगा। तो इंस्टाग्राम से भी जुड़ सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। Thank you.